तो बच्चों, हम चल रहे थे हमारे फोर्थ चैप्टर भारत में खाद्य सुरक्षा की तरफ, जिसमें हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा था कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली की क्या तो उपलब्धियां हैं और क्या चुनौतियां हैं, कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली ने किस प्रकार से हमारे भारत देश में एक मुकाम हासिल किया है, लेकिन कुछ चुनौतियों की वजह से सार्वजनिक वितरण प्रणाली पिछड़ती चली गई है। अब हम पढ़ेंगे इस वीडियो में कि जो सहकारी समितियां हैं, सार्वजनिक वितरण प्रणाली तो गवर्नमेंट के द्वारा चलाई जाती है, सहकारी समितियां हैं किस प्रकार से हमारे भारत देश में खाद्य सुरक्षा को इंश्योर करती हैं। तो आइए देखते हैं। तो बच्चों, भारत में जो दक्षिणी और पश्चिमी भाग है उसमें सहकारी समितियां खाद्य सुरक्षा में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है। सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि सहकारी समितियां होती क्या है। आपने छोटी क्लासेस में भी बहुत पढ़ा होगा। सहकारी समिति क्या होती है, इसके अंदर बहुत सारे लोग एक साथ इकट्ठे होके आते हैं और एक समिति बनाते हैं और उसमें वो अपना एक लक्ष्य रखते हैं जिसको कि वो पूरा करते हैं। अभी सहकारी समितियां भी कई प्रकार की होती हैं। अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं खाद्य सुरक्षा से संबंधित सहकारी समिति। तो हमारे भारत देश में जैसे आपने अमूल का नाम सुना होगा, मदर डेयरी का नाम सुना होगा। अमूल तो एक अपने आप में एक बहुत बड़ा ब्रांड है जो कि पूरे भारतवर्ष में चलता है। तो उसमें क्या होता है, बहुत सारे जैसे दूध विक्रेता लोग सभी इकट्ठे होकर आ गए और उसमें क्या होता है, जो वो सप्लाई कर रहे हैं वही क्या होते हैं, इसके ऑनर होते हैं। इसके अंदर इसका कोई पर्टिकुलर ऑनर नहीं होता, जो इस इससे जुड़ा हुआ है मिशन से वही लोग इसके क्या होते हैं, ऑनर होते हैं। वो अपने अपना अपना अमाउंट ले लेते हैं। समझ में आ गया। तो सहकारी समितियां है उसने खाद्य सुरक्षा को अधिक प्रदान किया है हमारे भारत देश में, स्पेशली कहाँ, दक्षिणी जो हमारे भारत देश के राज्य हैं वहाँ पर, और जो पश्चिमी हमारे भारत देश के राज्य हैं वहाँ पर इन सहकारी समितियों ने बहुत अधिक अच्छी भूमिका निभाई है। अब हम इनके एग्जाम्पल्स देख लेते हैं कि सहकारी समितियाँ हैं वो लोगों को खाद्यान्न की बिक्री के लिए कम कीमतें वाली दुकानें खोलती हैं। तो किस प्रकार से सहकारी समिति योगदान करती है, जैसे कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली में क्या होती है, सरकार खोलती है अनाजों की जो राशन डीलर है उनको पहुंचाती है और वो कम कीमत पर लोगों को बेचते हैं। तो यहाँ पर क्या करती है सहकारी समितियां, खुद ही एक अपनी अनाजों की दुकानें लगा देती हैं और वहाँ पर कम कीमत पर जाकर कोई भी व्यक्ति अनाज खरीद सकता है। यदि हम तमिलनाडु की बात करें, हम एग्जाम्पल की बात कर रहे थे ना, तो तमिलनाडु में जितनी भी राशन की दुकानें हैं उनमें से करीब चौरानवे प्रतिशत सहकारी समितियों के माध्यम से चलाई जा रही हैं। मतलब तमिलनाडु की सारी दुकानें ही किसके द्वारा चलाई जा रही है, सहकारी समिति। वहाँ गवर्नमेंट के द्वारा चलाई गई राशन की राशन की जो दुकानें हैं वो बहुत कम है। समझ में आ रहा है, ताकि कि लोगों को क्या मिले, खाद्य सुरक्षा मिल पाए मिल पाए। तो इस प्रकार से सहकारी समितियां आप देख पा रहे होंगे कि किस तरीके से एक बहुत अच्छा योगदान करती हैं, किसके लिए, खाद्य सुरक्षा उपलब्ध कराने में। अब हम दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं मदर डेयरी का। ये कहाँ पर है, दिल्ली में। तो दिल्ली में जो मदर डेयरी है वो भी क्या करती है, उपभोक्ताओं को कम कीमत पर दूध उपलब्ध करवा देती है। डेयरी है इसलिए दूध मिलता है यहाँ पर और सब्जियां भी मिलती हैं। सरकार द्वारा जो निर्धारित जो नियंत्रित दर है उस पर दूध और सब्जियां उपलब्ध कराने में ये तेजी से प्रगति कर रही है। तो इसका वही काम होता है, क्या करता है, जो भी लोग हैं हम भी तो यही करते हैं, एफसीआई भी तो यही करती है, लोगों से क्या इकट्ठा करती है, अनाज, उसको स्टॉक करती है, फिर उसको लोगों को बांटती है। तो इसमें भी यही होता है कि जो दूध और सब्जियां हैं मदर डेयरी के द्वारा लोगों लोग उस तक पहुंचाते हैं और फिर उसको लोगों तक जो भी चाहे वहाँ जहाँ पर उसको जाकर खरीद सकता है। ठीक है बच्चों, तो ये मदर डेयरी की बात आई। अब जो अमूल है इसकी शुरुआत तो कहाँ से हुई थी, गुजरात से हुई थी, लेकिन अब ये पूरे भारतवर्ष में है। तो गुजरात में क्या है, जो दुग्ध है और दुग्ध उत्पाद है वो क्या किए जाते हैं, जो अमूल है ये एक सहकारी समिति है, उसमें भी यही होता है, लोग अपना वहाँ पर आके सप्लाई करते हैं और फिर जो जिनको ज़रूरत होती है, जो उपभोक्ता हैं वो नियंत्रित दरों पर दुग्ध और दुग्ध से बने उत्पाद प्राप्त कर सकते हैं। जब से अमूल हमारे भारत देश में आया तो हमारे भारत देश में तो श्वेत क्रांति ही आ गई, क्योंकि दूध सफ़ेद होता है तो इसीलिए इसको बोला गया श्वेत क्रांति। तो यही बात यहाँ लिखी गई है कि अमूल का सफल उत्पाद सहकारी समिति का उदाहरण है। जो अमूल है जिसका एक बहुत अच्छे से संचालन हो रहा है पूरे भारतवर्ष में, वो एक सहकारी समिति है। यह इसका बहुत अच्छा उदाहरण है खाद्य सुरक्षा देने में। इसने देश में क्या ला दी है, श्वेत क्रांति ही ला दी है। आगे बच्चों समझ में। अब है महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र में है एकेडमी ऑफ डेवलपमेंट साइंस। ये एक इंस्टीट्यूशन है, एक संस्था है जिसमें बहुत सारे लोग काम करते हैं। ये लोग क्या काम करते हैं, विभिन्न क्षेत्रों में अनाज बैंकों की स्थापना करते हैं गैर सरकारी संगठनों की सहायता से। आपने गैर सरकारी संगठन एनजीओ का नाम सुना होगा। एनजीओ जो कि क्या करते हैं, लोगों की भलाई के लिए कार्य करते हैं और इनके अलग-अलग क्या होते हैं, उद्देश्य होते हैं। जैसे कि कई एनजीओ होते हैं जो निर्धनों के लिए काम करते हैं, कुछ एनजीओ ऐसे होते हैं जो शिक्षा के क्षेत्र में कार्य करते हैं, कुछ एनजीओ ऐसे होते हैं जो वृद्ध पुरुषों हैं, अनाथ बच्चे हैं, उनके लिए कार्य करते हैं। तो जो भी एनजीओ हैं, एनजीओ हमारे भारत देश में हैं, उनसे हेल्प लेता है कौन, ये एकेडमी ऑफ डेवलपमेंट साइंस, जो कि कहाँ पर है, महाराष्ट्र में। और हेल्प लेकर किसकी स्थापना करता है, अनाज बैंकों की स्थापना करता है। किसकी स्थापना करता है, अनाज बैंकों की स्थापना करता है। और फिर इस अनाज बैंक में क्या होता है, अनाज बैंकों से उनकी हेल्प की से खरीद लेता है, अनाज बैंकों की स्थापना कर दी विभिन्न स्थानों पर, वहां से कोई भी गरीब जाकर जो नियंत्रित या जो निर्धारित कीमत है उस पर अनाज खरीद सकता है। तो वो क्या हो गया, खाद्य सुरक्षित होने का बहुत अच्छा तरीका हो गया। तो इस प्रकार से ये जो सहकारी समिति है एडीएस, ये महाराष्ट्र में एक सफल सहकारी समिति है जिसके द्वारा लोगों को खाद्य सुरक्षा प्रदान की जा रही है। एडीएस गैर सरकारी संगठनों के लिए खाद्य सुरक्षा के विषय में प्रशिक्षण व क्षमता निर्माण कार्यक्रम संचालित करती है। अब ये जो खाद्य सुरक्षा किस तरीके से हो, खाद्य सुरक्षित व्यक्ति कौन है, हम जो पढ़ चुके हैं, और खाद्य सुरक्षा क्यों आवश्यक, तो इसके लिए जो प्रशिक्षण प्रोग्राम्स है वो भी एडीएस जो है अकेडमिक ऑफ डेवलपमेंट साइंस है वो ऑर्गेनाइज करती है, ताकि कि सब व्यक्तियों को पता चल चल पाए कि खाद्य सुरक्षा क्यों आवश्यक है। ठीक है, अनाज बैंकों की स्थापना गैर सरकारी संगठनों के माध्यम से उन्हें फैलाने और खाद्य सुरक्षा पर सरकारी नीति को प्रभावित करने में एडीएस को सफलता मिल रही है। विभिन्न क्षेत्रों में अनाज बैंकों की स्थापना करना हो, किसकी सहायता से, गैर सरकारी संगठन एनजीओ की सहायता से, तो उसमें भी ये बहुत सफल हो रही है। कौन सी समिति, समिति ADS, academy of development science, याद रहेगा ना आपको? अकेडमी ऑफ डेवलपमेंट साइंस जो कि एक सहकारी समिति है जो कि एनजीओ की सहायता से विभिन्न क्षेत्रों में अनाज बैंक खोल रही है, वो प्रशिक्षण भी उपलब्ध करवाती है ताकि कि सभी लोग क्या हो पाए, खाद्य सुरक्षित हो पाए। तो यही है कि खाद्य सुरक्षा पर सरकारी नीति को प्रभावित करने में, ये सरकार भी तो चाहती है, जो सरकार ने नीति की है सार्वजनिक वितरण प्रणाली कि सभी लोगों तक खाद्य सुरक्षा हो, तो उसके लिए एडीएस एक अपना बहुत अच्छा योगदान दे रही है। तो बच्चों आपको समझ में आ गया कि सहकारी समिति किस प्रकार से पूरे भारतवर्ष में बहुत सारी ऐसे, हमने तो केवल दो तीन एग्जाम्पल लिए हैं, इस प्रकार से बहुत सारी सहकारी समितियाँ हमारे भारत देश में चल रही हैं जो कि खाद्य सुरक्षा के क्षेत्र में कार्य कर रही हैं। जैसे कि एडीएस है जो कि एनजीओ की सहायता से कर रही है, अमूल के बारे में हमने पढ़ा, मदर डेयरी के बारे में हमने जाना, और हमने ये भी जाना कि तमिलनाडु में चौरानवे प्रतिशत क्या है, सहकारी समितियों के द्वारा ही क्या चल रही हैं, दुकानें चल रही हैं, जहाँ से कि व्यक्ति कम कीमत पर अनाज खरीद सकते हैं और खाद्य सुरक्षित हो सकते हैं। तो आशा है कि आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। तो बच्चों अब खुशखबरी ये है कि इसी के साथ आपका भारत में खाद्य सुरक्षा चैप्टर खत्म होता है। अब आगे के लिए आपको क्या करना है, पाठ्यपुस्तक के प्रश्न सॉल्व करने हैं, जिसके के लिए आपको पूरे लेसन को अच्छे से रिवाइज करना है। आपने जो अपने नोट्स बनाए हैं उनको अच्छे से पढ़ लो, मेरे जो वीडियो है उनको दोबारा अच्छे से सुन लो, ताकि कि आपको जब क्वेश्चन आंसर करवाए जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं आए। आपको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि ये नई चीज़ क्यों आ गई, कहाँ से आ गई, तो ये क्यों लगेगा। जब आप पूरा चैप्टर अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपको अच्छे से सब कुछ समझ में आ जाएगा। तब तक के लिए मेरे साथ बने रहिए, पढ़ते रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you.